Hey guys, welcome you all on Plants and Planet. Guys, अपने सामने आप जो ये रंग बिरंगे फ्लावर्स के बड़े बड़े गुच्छे देख रहे हैं, ये मेरी मधुमालती की बेल है। आज इसी पर हम बात करेंगे कि कैसे इस बेल का ख्याल रखें और ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग इस पर हम कैसे पाएँ। मधुमालती को you know Hindi में मधुमालती, झुमका bel, Madhu Manjari, Radha Mohan bel, Chinese honeysuckle बोला जाता है और इंग्लिश में इसे रंगून क्रीपर कहते हैं। इसका जो बोटेनिकल नेम है वो कॉम्ब्रेटम इंडिकम है और you know सालों साल चलने वाली, बारह मासी फूल देने वाली बेल है ये। और एशियाई कंट्रीज़ में सबसे ज़्यादा अगर कोई बेल पाई जाती है तो वो ये मधुमालती की बेल है, क्योंकि बेहद ही हार्डी है और इस पर जो ये रंग बिरंगे फ्लावर्स खिलते हैं तो कई सारे प्लांट्स का कॉम्बिनेशन हमें एक ही जगह मिल जाता है। और इतनी अच्छी फ्लावरिंग इस पर होती है कि घर आंगन में कहीं पर भी लगी हो, हमारा आपका घर सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बना रहता है इस बेल की वजह से। और you know सुबह शाम इसमें से बहुत ही हल्की हल्की सी खुशबू आती है जो कि बहुत अच्छा एहसास कराती है। और इसके जो ये फ्लावर्स हैं, सफ़ेद, हल्के गुलाबी, गहरे गुलाबी, डेली इनका कलर चेंज होता रहता है, तो पॉलिनेटर्स को भी ये अपने तरफ अट्रैक्ट करती है। तो गाइज़, किस तरह से इस बेल का हम ख्याल रखें उस पर बात कर लेते हैं। तो सॉइल को अगर देखा जाए तो जो भी सॉइल मिक्सचर में आप इस प्लांट को लगाएंगे, इस बेल को लगाएंगे, बहुत अच्छे से ये ग्रो कर जाएगी। नॉर्मल जो सॉइल मिक्सचर हम लेते हैं उसमें 60% हम गार्डन सॉइल रखते हैं, 30% उसमें काउ डंग कंपोस्ट और 10% नीम केक का मिश्रण लेकर के इसका सॉइल मिक्सचर तैयार किया जाता है। बात करें अगर वाटरिंग की तो इस बेल को पानी बहुत पसंद है। गर्मी के समय में इसमें सुबह शाम दोनों समय पानी डालना चाहिए और हो सके तो हफ्ते में एक बार इसको अच्छे से शावर भी करें। बात की जाए अगर विंटर सीज़न की या फिर बरसात में, तो बरसात में तो पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन अगर विंटर सीज़न है और जैसा कि अभी हम देख रहे हैं कि, कि ठंड बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे में इसको पानी कम दें।
और ये देखिए मैंने अपनी इस बेल को ज़मीन में लगाया हुआ है और इसकी बहुत फास्ट ग्रोथ होती है, आठ से दस मीटर तक इसकी हाइट चली जाती है और अच्छी खासी छाया इसकी नीचे रहती है और बढ़ती भी ये बहुत ज़्यादा है। तो you know pruning के मदद से इसको एक कंट्रोल्ड शेप दे सकते हैं, जिससे कि ये घनी भी हो जाती हैं और इसे एक मनचाहा आकार हम दे सकते हैं। और बात करें गाइज़ प्रोपोगेशन की, तो कटिंग से इसके नए प्लांट्स हम तैयार कर सकते हैं। ये देखिए मैंने अपने इसको कटिंग से तैयार किया हुआ है और इस पोट में लगाया है और बहुत अच्छी ग्रोथ इसमें अभी शुरू हो गई है, नए लीव्स भी आना शुरू हो गई हैं। तो बहुत आसान है इसको प्रोपोगेट करना। और इसके अगर नीचे ज़मीन रहती है, कच्ची मिट्टी है, तो उसमें भी आप देखेंगे कि फूल गिरने के बाद जो बीज से नए-नए प्लांट्स भी निकलते हैं, तो उसे भी आप नए अलग करके नए प्लांट्स बना सकते हैं। बात करें गाइस फर्टिलाइज़र की, तो इसे एवरी सिक्स मंथ फर्टिलाइज़ करना चाहिए। और पेस्ट अटैक के बारे में अगर बात की जाए तो क्योंकि बहुत अच्छी हाइट इसकी चली जाती है, आठ से दस मीटर तक हाइट मैं बता रही हूँ इसकी चली जाती है, तो ऐसे में अगर इस पर पेस्ट अटैक हो जाता है तो बहुत मुश्किल हो जाता है कंट्रोल करना। तो मैं इसे आ, आ, रोगर करके एक पेस्टिसाइड आता है जिससे मैं इस पर पेस्ट कंट्रोल कर पाती हूँ। तो उसके लिए एक बड़ी सी बॉटल का इस्तेमाल करके और एक ढक्कन एक लीटर पानी में डालकर उसको अच्छे से शेक करके इस पर स्प्रे करना चाहिए। तो उसमें भी इसकी जो पेस्ट अटैक होता है वो दूर हो जाता है। जनरली ये पेस्ट अटैक बरसात के समय में ही होता है। तो गाइज़ कैसी लगी आपको ये मधुमालती को लेकर के सारी जानकारी, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आए आपको तो आप इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। इसके साथ ही आप मेरे चैनल पर पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें। Thank you so much for watching.